हेलो एब्रीवन, वेलकॉम अगें तो लन्वरे देदिमन, तो देखिए हमारा राजिस्थान में चैप्टर नंबर 2 पर हम लोग आ गए हैं, इसके कोशन आंसर आज हम करेंगे, और एक कमेंट में किसी ने कहा कि मैं आपने चैप्टर नहीं पढ़ाया और कोशन आंसर करवा दिया, देखिए आप लोग ध्यान नहीं देते हो और चैप्टर जो है वो हम लोग पढ़ चोके हैं, इस 8th क्लास में 10 चैप्टर थे जिनको हमने बहुत अच्छे से डेटेल में पढ़ा, जैसे हमने 6th क्लास को कम्प्लीट किया, फिर हमने कोशन आंसर किये, 7th क्लास को हमन और दूसरी बात यह है कि कोर्स में जो है एक बच्चे ने कहा है कि मैं आपने जो है वो कोशन आंसर की PDF नहीं दी, जो कल मैंने आपको यहां पर चैप्टर जो है कोशन आंसर करवाए थे, थोड़ा सा आप लोग जो है वो patience बना के रखिये, क्योंकि कल ही चैप्टर जो है पढ़ाया था, एक दिन यदि थोड़ा सा डिले हो जाता है, तो कोई बात नहीं, आप लोग जितने सारा जो मैटर आपके पास पहुंच चुका है, उसको तो पढ़िए, आपके पास RBSC की complete history पहुंच गई है, 6 से 10 तक की geography पहुंच गई है, quality पहुंच गई है, economics पहुंच तो यह चीज जो है वो आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, जो भी last year जो exam हुए थे, read का हुआ था, second date का, पटवार का आप देखिए, SI का देखिए, पुलिस का देखिए, यहां तक की gram सेवक का, pre का exam देखिए, in question answer से बाहर आपका बिल्कुल नहीं गया है, जिसने भी exam दिये हैं, वो सभी बच्चे जानते हैं, कि यहां से एक single question बाहर नहीं गया है, इन books में से जो question में आप लोगों को निकाल कर देती हूँ, उनको आप अच्छे से याद करिए, रटिए, बारवार revision करिए, जिससे की exam आने तक यह आपको बहुत अच्छे से learn हो जाए, तो च चप्टर अच्छे से पढ़िएगा, सबसे first question है, राजे स्थान में 1857 की क्रांती का मुख्य कारण क्या रहा, तो जो मुख्य कारण रहा, वह रहा, कंपनी का राजियों के आंतरिक शाषन में हस्तशेप करना, इसके साथ ही राजियों के आर्थिक मामले में हस्तशेप करना राजनितिक शाषन में हस्तशेप करना, तो 1857 की क्रांती जो है उसके ये मुख्य कारण रहे थे, तातकालिक कारण अलग है और उसके बाद जो है मुख्य कारण अलग है, डूंग जी, जवाहर जी और लोठु जाट ने किस सैनिक छावनी को लूटा, ऐसे ही कुशन आपके अग्जाम में पूछ लिया जायेगा, नसीरावाद सैनिक छावनी को इन्होंने लूटा था, ठीके, डूंग जी, जवाहर जी, लोठु जाटने, नसीरावाद सैनिक छावनी को लूटा था, मेरवाडा बटालियन की स्थापना कब की गई थी, तो इसकी स्थापना जो है 18 1834 इस्वी में की गई थी तो मुक्य उद्देश चे तो यही था अंग्रेजों का कि कैसे जो सभी रियासते हैं राज्य हैं इनके आर्थिक मामलों में हस्तशिप किया जाए ठीक है तो यहां 1834 इस्वी में मेरवाडा बटालियन की इस्थापना की गई नेक्स्ट देखें अब देखा था कौन साथ हम ने देखा कि मेरवाडा बटालियन की स्थापना 1834 में की गई सेखावटी ब्रगेट 1835 इसवी में किया गया मेवाड के भील कोर की स्थापना कब की गई थी मेवाड भील कोर की स्थापना कब की गई थी तो कमपनी ने 1841 इसवी में मेवाड भील कोर की स्थापना की थी ठीक है तो ये जो सभी बटालियन थी इनका जो रख रखाव का खर्चा जो है वह भी उसी राज्य से वसूल किया जाएगा ऐसा जो है अंग्रेजों ने पहले जो है ये बता दिया था ठीक है की क्रांती का तातकालिक क्यारण क्या रहा था तो तातकालिक कारण जो है वह है गाय और सुवर की चर्वी का प्रियोग रहा जो की कार्तूसों में प्रियुक्त हुए थे ठीके एंफिल्ड राइफलों में प्रियुक्त कार्तूसों में गाय और सुवर की चर्वी का किया गया था जिसे की यूज करने से पहले जो है मुह से खोलना पड़ता था तो ये सबसे बड़ा जो है वो तातकालिक कारण रहा था 1857 इस वीग की क्रांती का भारत में 1857 की क्रांती की सुरुवात जो है कहां से हुई थी 1857 की क्रांती की सुरुवात भारत में हुई थी मेर में 10 मई 1857 को ये क्रांती जो है वो प्रारम हो गई थी 1857 की क्रांती के समय राजिस्थान के AGG, Agent to Governance General कौन थे? तो 1857 की क्रांती के समय राजिस्थान के AGG, Agent to Governance General थे George Patrick Lawrence 1857 की क्रांती के समय मेवाड, मारवाड और जैपूर में PA यानि Political Agent कौन थे? तो यहां पर जो AGG George Patrick Lawrence था उसने अपने PA जो हैं विभिन रियासतों में छोड़े Major Savers है, Mac Motion है, Colonel Eden है तो मेवाड में Major Savers को तैनात किया, मारवाड में Mock Mason को, Mock Mason कहिए या Mac Mason कहिए और जैपूर में Colonel Eden, यह नाम याद रखिएगा क्योंकि एक्जाम में कई बार यह यह पूछा गया है कि मेवाड की रियासत में PA कौन था उस समय? Major Savers, मारवाड में Mock Mason और जैपूर में Colonel Eden राजेस्तान में 1857 की क्रांती के समय कितनी छावनियां थी? तो यहाँ पर कितनी सावनियां थी? 6 छावनियां थी नसीरावाद, नीमच, एरिनपोरा, देवली, व्यावर और खेरवाडा यहाँ पर ध्यान रखें 6 छावनियों में कोटा जो है वो शामिल नहीं है कोटा जो है वो कोई भी सैनिक छावनी नहीं थी पिर भी वहाँ विद्रो हुआ था ए जी जी लॉरेंस को मेरट विद्रो की सूचना कहां और कब मिली? तो ए जी जी लॉरेंस को मेरट विद्रो की सूचना 19 मई 1857 को मिली थी कहां पर माउंट आवू में मिली थी और तभी से उसने जो राजाओं को सूचित कर दिया था कि राज्यों में जो है जो भी क्रांती कारी जो है क्रांती पहला रहे हैं उनको न एंटर करने दे नसीरावाद में सैनिकों ने कब विद्रो किया? नसीरावाद में सबसे पहले विद्रो किया गया था 28 मई 1857 में तो यहां पर एक और कुश्यन आ जाता है कि राजिस्थान में सबसे पहले क्रांती जो है वह कहां से प्रारम हुई तो नसीरावाद से हुई थी, 28 मई 1857 इस्वी को राजिस्थान में 1857 इस्वी की क्रांती के समय चावनियों के मुख्याले कहां थे 1857 इस्वी की क्रांती के समय राजिस्थान में 6 चावनिया थी नसीरावाद जिसका मुख्याले अजमेर में था नीमच जिसका ग्वालियर में था, एरिनपुरा का पाली में मुख्याले था, देवली का तौंक में था, व्यावर का अजमेर में था, और खेरवाडा का उदैपुर में था, ठीक है, ध्यान देना है इसमें कि 6 छावनिया थी, राजिस्थान में 1857 की क्रांती के समय, इनके पूछा जा सकता है नीमच का जो मुख्याले कहां था, ग्वालियर में, नसीराबाद का अजमेर में, एरिनपुरा का पाली में, टेवली का तौंक में, व्यावर का अजमेर में और खेरवाडा का उदैपुर में राजिस्थान में 1857 की क्रांती का प्रारम सर्वप्र्थम क कहां हुआ तो सबसे पहले कहां हुआ नसीरावाद में हुआ था 28 मhã 8 1857 नसीरावाद में किन अंगरेजों की हत्या सैनिकों ने कर दी थी तो dys Systems तो Kinतिकों और मेजर इसपोर्टिस वूड कि हत्या जो है वो कर दी गई थी नीमच में विद्रो कब और किसने किया तो नसीराबाद के बाद विद्रो होता है 3 जून 1857 को नीमच में और यहां पर मुहमद अलीबेक के नेतरत्व में विद्रो किया जाता है एरिनपुरा में विद्रोह कब हुआ था? तो यहां विद्रोह 21 अगस्त 1857 को विद्रोह हुआ था एरिनपुरा में विद्रोह किस ने किया था? एरिनपुरा में विद्रोह जो है वहे किस ने किया था? तो यहां मोती खां, सीतल प्रसाद और तिलक राम इन्हों ने जो है विद्रोह किया था चलो दिल्ली, मारो फिरंगी का नारा किस छावनी के सैनिकों ने दिया? बहुत important question है, एक्जाम में आ चुका है, एरिनपुरा छावनी जो है, यहां के सैनिकों ने चलो दिल्ली, मारो फिरंगी, ठीक है? एक क्या है कोट की? दिल्ली, चलो, है ना? यह नहीं है, चलो दिल्ली, मारो फिरंगी, ऐसा ही यह याद रखना है, इसका नारा लगाया और दि 1857 इसवी में क्रांतिकारियों का नेतरत्यों जो है, वह कहां किया? तो इन्हों नेतरत्यों जो है, वह आववा में किया था. तो क्या था कि 1817-18 की जो संदी हुई थी, उससे पहले जो शाशक थे, राजा महराजा थे, तो वो जो है, किस पर डिपेंड रहते थे? सामन्तों पर डिपेंड रहते थे, लेकिन जैसे ही संदी हो जाती है, तो उनकी जो है, निर्भरता समाप्त हो जाती है सामन्तों से, ठीक है? तो सामन्तों को जो है, इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव जो है, उनके उपर पढ़ता है, उनका बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है तो यहां पर आओवा, सलूंबर, कोठारिया, यहां के जो ठिकाने थे, जहां सामन्त रहते थे, तो ये भी बहुत परेशान थे, 1857 की क्रांती में, इन्हों ने साथ दिया था इसी वज़े से क्रांतीकारियों का। जो सैनिक थे, उन्हों ने ठीक है, जो जोठपूर महाराजा तक्तु सिंग थे, उन्हों ने अंग्रेजों का साथ दिया था, तो इनकी जो सैना है इसको पराजित किया, आओवा के ठाकुर कुसाल सिंग और सैनिकों ने। युद्ध के नाम से जाना जाता है और इस युद्ध में भी कुसाल सिंग विज़े होता है, ठीक है? 8 सितंबर 1857 को जो विठोड़ा में युद्ध हुआ था और चैलावासा का युद्ध जो 18 सितंबर 1857 को हुआ था, दोनों ही युद्ध में कौन विज़े ही रहा कुसाल सिंग। होम्स के नेतरतों में सैना ने आववा पर आक्रमन कब किया? तो 1858 एसवी में होम्स जो है, वह सैना लेक पर आता है और आववा के किले पर आक्रमन कर देता है, ठीक है? और उसके बाद जो है वो आववा के किले पर अधिकारिन का हो जाता है। किसका अंगरेज़्ों का कोटा में क्रान्ती जो है कब और किसने की थी कोटा जो है वो सैनिक छाबनी तो नहीं थी लेकिन यहां पर जो आम जनता थी उसने विद्रोह किया और यहां पर क्रान्ती जो है वो 15 अक्टूबर 1857 ईसमी को होती है किसके नेतरत्व में होती है जै दयाल और महराव अली खां के नेतरत्व में होती है कोटा में किसका सिर काट कर विद्रोही सैनिकों ने कोटा शहर में घुमाया कोटा में किसका सिर काट कर विद्रोही सैनिकों ने कोटा शहर में घुमाया और कोटा के जो यहां पर महाराव थे, राजा थे, कौन थे, राम सींग सेकेंड थे, ठीक है, उनको नजरवन्द कर दिया था, कोटा जो दुर्ग था, उसी में ही कैद कर दिया था, तो जिन बचों ने चैप्टर पढ़ा है, वो तो question answer उनको बहुत अच्छे से clear हो रहे स्टार्डिंग से ही मैं सबको बोलती आ रही हूं, चैप्टर पढ़िए और उसके बाद question answer देखिए, ठीक है, राजिस्थान में सबसे सू नियोजित और सू नियंतरित करांती कहां हुई, तो यहां पर कोटा में सबसे अधिक सू नियोजित और सू नियंतरित करांती नसीरावाद में पंदरवी बंगाल नेटिव इनपैंट्री थी और मुख्याले कहां था अजमेर में, उसके बाद नीमच इसमें मेवाड राजपुताना रेजिमेंट थी और इनका मुख्याले ग्वालियर में था, एरिनपुरा में जोदपुर लीजियन थी और पाली में मुख्याले था, देवली में कोटा रेजिमेंट थी, व्यावर में मेर रेजिमेंट थी, तो यह सभी रेजिमेंट भी आप नाम याद रखेंगे ठीक है, नसीरावाद का तो आपको याद ही रखना है, क्योंकि सबसे पहले जो है क्रांती जो है स्टार्ट करते हैं एक भी कुशन आप नहीं छोड़ेंगे ठीक है और इनको बार बार रिवाइस करिए वीडियो बार बार देखिए तब ही आपको ये चीजें याद होईगी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू